Hello friends, welcome to crazy GK trick. और हमारी उत्तर प्रदेश जीके की इस सीरीज़ में हम उत्तर प्रदेश के भूगोल या फिर उत्तर प्रदेश की ज्योग्राफी को अध्ययन कर रहे थे। और उत्तर प्रदेश की भूगोल के अंतर्गत हमने उत्तर प्रदेश का फिजिकल डिवीजन, उत्तर प्रदेश का क्लाइमेट या फिर जलवायु, उत्तर प्रदेश की मिट्टियाँ, उत्तर प्रदेश का ड्रेनेज सिस्टम या फिर अपवाह तंत्र, उत्तर प्रदेश की नदी घाटी परियोजनाएं, उत्तर प्रदेश के वन, उत्तर प्रदेश के नेशनल पार्क, ये सभी टॉपिक हमने डिटेल में कवर किए हुए हैं। तो यदि आपने मेरे प्रीवियस वीडियो नहीं देखे हैं तो आप हमारे उत्तर प्रदेश जीके की प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। इसके अलावा आज का हमारा टॉपिक रहेगा उत्तर प्रदेश की कृषि या फिर पशुपालन या फिर एनिमल हस्बेंड्री और एग्रीकल्चर। और दोस्तों जो भी हमारे ये वीडियो लेक्चर रहेंगे वो आपके उत्तर प्रदेश के जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स होते हैं सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाले हैं। तो आगे चलने से पहले थोड़ा सा मैं आपको अपडेट दे दूं, यदि आपको इस टॉपिक की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Crazy GkTrick के एप्लीकेशन से पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा वहाँ पर आपको डिफरेंट टाइप के कोर्सेज भी मिल जाएंगे, तो उन कोर्सेज को आप एप्लीकेशन से अवेल कर सकते हैं। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा टॉपिक रहेगा उत्तर प्रदेश की कृषि या पशुपालन या फिर एग्रीकल्चर और एनिमल हस्बेंड्री। तो पहले इसकी हम पूरी थ्योरी डिस्कस करेंगे और थ्योरी के बाद लास्ट में हमारा महत्वपूर्ण एक एमसीक्यूज का सेक्शन रहने वाला है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। उत्तर प्रदेश की अर्थव्यवस्था या फिर इकोनॉमी का जो मूल आधार है वो क्या है? कृषि है। ठीक है, तो जो उत्तर प्रदेश की ओवरऑल अर्थव्यवस्था या फिर इकोनॉमी है उसमें कृषि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल अदा करती है। वर्ष 2011 की सेंसस के अकॉर्डिंग उत्तर प्रदेश में कुल लगभग छह सौ अंठावन लाख कर्मकार थे, है ना, वर्कर थे, जिसमें से एक सौ नब्बे लाख कृषक थे और एक सौ निन्यानवे लाख करीब कृषि श्रमिक थे। प्रदेश के कुल कर्मकारों में कृषकों एवं कृषि श्रमिकों का प्रतिशत उनसठ पॉइंट थ्री परसेंट है, है ना। तो देखिए करीब साठ परसेंट जो यहाँ की जनसंख्या है वो कृषि में डायरेक्ट या फिर इनडायरेक्ट तौर से संलग्न है। वर्ष दो हज़ार चौदह पंद्रह के आंकड़ों के अकॉर्डिंग प्रदेश में लगभग एक सौ पैंसठ पॉइंट नौ आठ लाख हेक्टेयर क्षेत्र, लगभग यदि परसेंटेज में बताऊं तो अड़सठ पॉइंट सेवन परसेंट भूभाग पर खेती की जाती है, है ना। तो ये याद रखना है कि जो उत्तर प्रदेश का लगभग अड़सठ पॉइंट सेवन परसेंट भूभाग है यहाँ पर खेती की जाती है। उत्तर प्रदेश पशुपालन की दृष्टि से भी भारत में संपन्न राज्यों में से एक है, है ना। तो देखिए यदि कृषि के तौर पर भी आप देखें और पशुपालन के तौर पर भी देखें तो जो उत्तर प्रदेश है काफ़ी ज़्यादा संपन्न है ना, दूध के भी उत्पादन में प्रथम है, आपको पता होगा। इसके अलावा ओवरऑल खाद्यान्न में भी उत्तर प्रदेश प्रमुख है, गेहूं के प्रोडक्शन में प्रथम है। अभी हम सारी चीज़ें डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो चाहे वो आप कृषि की बात करें चाहे पशुपालन की बात करें, उत्तर प्रदेश का एक बहुत ही महत्वपूर्ण रोल होता है। प्रदेश के सकल राज्य घरेलू उत्पाद जीडीपी में कृषि क्षेत्र का जो योगदान है वो छब्बीस दशमलव एक है। इसमें वानिकी और मत्स्य भी शामिल है, है ना। तो जो उत्तर प्रदेश की टोटल जीडीपी है उसमें छब्बीस परसेंट लगभग जो योगदान होता है वो कृषि का होता है। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल है कृषि का। अभी हमने डिस्कस किया था कि यहाँ की अर्थव्यवस्था में कृषि का काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल है। और एक बात आपको और याद रखना है, जो यहाँ पर हम कृषि क्षेत्र की बात कर रहे हैं उसमें वानिकी और मत्स्य पालन भी इंक्लूड है।
देश के कुल खाद्यान्न के उत्पादन में उत्तर प्रदेश का योगदान अठारह दशमलव एक प्रतिशत है ना। तो मैंने अभी आपको बताया कि जो ओवरऑल खाद्यान्न की बात करें तो उत्तर प्रदेश टॉप पर रहता है, और यदि आप कुल कंट्रीब्यूशन की बात करें देश में तो अठारह दशमलव एक परसेंट कॉन्ट्रीब्यूशन है देश में उत्तर प्रदेश का कुल खाद्यान्न में। एक पॉइंट मैंने यहाँ पर इंपॉर्टेंट कवर किया है, जब कृषि के साथ पशुपालन किया जाता है तो उसे हम मिश्रित कृषि या फिर मिक्स्ड फार्मिंग कहते हैं, है ना। तो मिक्स्ड फार्मिंग कभी-कभी एग्जाम में पूछ लिया जाता है क्या होता है, तो जब कृषि के साथ हम पशुपालन करते हैं तो उसे हम मिश्रित कृषि या फिर मिक्स्ड फार्मिंग बोलते हैं। इसके अलावा गेहूँ, दूध, आलू, गन्ना, मसूर, आम, आंवला, तरबूज, खरबूज आदि के उत्पादन में उत्तर प्रदेश का प्रथम स्थान है। तो इन सभी फसलों में उत्तर प्रदेश पहले स्थान पर है। इसके अलावा ओवरऑल खाद्यान्न में भी हम देखेंगे तो उत्तर प्रदेश का पहला स्थान आता है। चलिए अब हम बात करते हैं उत्तर प्रदेश के कृषि जलवायु प्रदेश या फिर agro climatic region of Uttar Pradesh. तो कृषि कार्य को प्रभावित करने वाले कारकों, कौन-कौन से कारक होते हैं कृषि को प्रभावित करने में? मृदा, वर्षा, तापमान, जल, मानव संसाधन आदि के आधार पर प्रदेश में नौ कृषि जलवायु प्रदेश हैं या फिर नौ कृषि जलवायु प्रदेश में उत्तर प्रदेश को बांटा गया है। तो एक एक करके हम ये नौ पूरे जो कृषि जलवायु प्रदेश है उनको डिस्कस करते हैं। देखिए, पहला है भांवर और तराई क्षेत्र। इसमें हिमालय के तलहटी या फिर फुट हिल वाले क्षेत्र शामिल हैं। कौन कौन से? सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, बिजनौर और मुरादाबाद। तो यहाँ पे मैप में भी मैंने आपको बताया है, आप देख सकते हैं। दूसरा है पश्चिमी मैदान, मेरठ मंडल एवं आसपास के क्षेत्र। तो ये आप देख सकते हैं पश्चिमी मैदानी क्षेत्र है, ये दूसरा डिवीजन है इसका, है ना। इसमें मेरठ मंडल तथा इसके आसपास के क्षेत्र आते हैं। अगला है मध्य पश्चिमी क्षेत्र, तो इसमें बरेली और मुरादाबाद मंडल के क्षेत्र आते हैं। तो मैप में भी आप देख लीजिए, ये मध्य पश्चिमी क्षेत्र है, इसमें बरेली और मुरादाबाद मंडल के क्षेत्र आते हैं। अगला है दक्षिण पश्चिमी समशुष्क मैदान, तो इसमें आगरा मंडल और उसके कुछ आसपास के क्षेत्र आते हैं। तो ये मैप में भी आप देख लीजिए, दक्षिण पश्चिमी समशुष्क मैदान है। मध्य मैदान की बात करें तो कानपुर, फतेहपुर, लखनऊ मंडल के क्षेत्र इसमें आते हैं। तो मध्य मैदान मैप में आप देख लीजिए, ये मध्य मैदान का क्षेत्र है। बुंदेलखंड प्रदेश की बात करें तो झांसी और चित्रकूट मंडल के क्षेत्र इसमें आते हैं, तो आप मैप में भी देख सकते हैं। उत्तरी पूर्व उत्तर पूर्वी मैदान की बात करें तो गोरखपुर मंडल सहित गोंडा तक का क्षेत्र इसमें आता है। और पूर्वी मैदान की बात करें तो वाराणसी, फैजाबाद, आजमगढ़, प्रयागराज मंडल आदि के कुछ क्षेत्र इसमें आते हैं। तो आप मैप में देख लीजिए, पूर्वी मैदान है ना, ये मैंने यहाँ पे जितने भी मंडल आपको बताए हैं तो ये सब यहाँ पर आते हैं। और लास्ट है विंध्य प्रदेश, तो इसमें मिर्जापुर, सोनभद्र, दक्षिणी प्रयागराज के क्षेत्र आते हैं। ठीक है, तो ये हैं हमारे नौ कृषि जलवायु प्रदेश। तो तुमको आपको थोड़ा दिमाग में रखना कि कौन कौन से नौ ये जलवायु प्रदेश हैं और कौन कौन से मंडल इनमें आते हैं। चलिए आगे हम बात करते हैं ऋतुओं के आधार पर फसलों का वर्गीकरण या फिर classification of crops on the basis of season. तो देखिए, तीन प्रकार की फसल हमें नॉर्मली भारत की हम बात करें या उत्तर प्रदेश की बात करें तो हमें तीन प्रकार की फसलें देखने को मिलती है। एक है खरीफ की फसल, एक है रबी की फसल और एक है जायद की फसल। तो इनको एक एक करके हम डिस्कस करते हैं क्या होती हैं ये। तो खरीफ की फसल क्या होती है या फिर खरीफ क्रॉप क्या होती है? यह फसल वर्षा के आरंभ होने पर, है ना, मई जून या फिर जून जुलाई आप बोल सकते हैं, में बोई जाती हैं।
तथा इनकी जो कटाई होती है वो सितंबर, अक्टूबर या फिर अक्टूबर के टाइम पे इनकी कटाई होती है। तो एग्जाम में कई बार पूछ लिया जाता है कि खरीफ की फसल कब बोई जाती है फिर कब काटी जाती है, तो आपको दिमाग में रखना है। यह फसल मुख्यतः मानसून पर निर्भर करती है ना। देखिए ये मानसून वाला ही टाइम है, जून जुलाई वाला है ना, यहाँ पे जून में मानसून इंडिया में एंटर कर जाता है, तो ये मानसून पर निर्भर अर्थात बारिश पर निर्भर फसलें होती हैं। फसलों की बात करूँ तो चावल, मक्का, ज्वार, बाजरा, तिल, राई, तुअर या फिर अरहर, मूंग, कपास, जूट, गन्ना, तंबाकू, सोयाबीन आदि फसलें खरीफ की फसलों के अंतर्गत आती है। तो कई बार एग्जाम में ये भी पूछ लिया जाता है कि इनमें से कौन सी फसल खरीफ की है या फिर रबी की है, तो ये फसलें भी आपको याद रखना कि खरीफ के अंतर्गत कौन कौन सी फसलें आती हैं। अब यहाँ पर कुछ मैंने अलग से एक फैक्ट कवर किया है या फिर इंपॉर्टेंट कुछ फैक्ट कवर किए हैं। देखिए ओवरऑल यदि हम देश में बात करें तो कुल खाद्यान्न में प्रथम नंबर पर कौन आता है, तो उत्तर प्रदेश आता है, है ना। यहाँ ये हम फसलों के उत्पादन में जो अग्रणी राज्य हैं उनकी बात कर रहे हैं। गेहूं के उत्पादन में उत्तर प्रदेश टॉप पर आता है, चावल के उत्पादन में पश्चिम बंगाल प्रथम पर आता है और द्वितीय पर कौन आता है, उत्तर प्रदेश आता है। मक्का के उत्पादन में आंध्र प्रदेश प्रथम पर आता है, दलहन के उत्पादन पर मध्य प्रदेश आता है, सूरजमुखी के उत्पादन में कर्नाटक आता है, गन्ने के उत्पादन में उत्तर प्रदेश आता है और जूट के उत्पादन में पश्चिम बंगाल प्रथम नंबर पर आता है। तो ये कुछ फसलें हैं और उसके में जो अग्रणी राज्य हैं उनको मैंने आपको यहाँ पे बताया है, जो कि एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक और अन्य फैक्ट मैंने यहाँ पर कवर किया है, सभी खाद्यान्न फसलें ग्रामीणी कुल के अंतर्गत आती है। तो ये आपको याद रखना, जितनी भी खाद्यान्न खाने वाली फसलें होती हैं वो ग्रामीणी कुल के अंतर्गत आती हैं, तो ये फैक्ट भी आपको याद रखना है। अब हम बात करते हैं रबी या फिर शीत ऋतु की फसलों के बारे में। यह फसल शीत ऋतु में बोई जाती हैं। शीत ऋतु मतलब अक्टूबर से दिसंबर के मध्य में बोई जाती हैं और इनकी जो कटाई होती है वो ग्रीष्म ऋतु अर्थात अप्रैल और जून के टाइम पर इनकी कटाई हो जाती है। इन फसलों को कम जल और औसत ताप की आवश्यकता होती है। ठीक है, तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। प्रमुख फसलों की बात करूं तो गेहूं, चना, जौ, मटर, मसूर, सरसों, अलसी, ये सभी फसल रबी की फसलों के अंतर्गत आती हैं। अगला है जायद की फसलें। तो रबी और खरीफ की फसलों के मध्य जो फसलें बोई जाती हैं उन्हें हम जायद की फसलें कहते हैं। इन फसलों को मार्च अप्रैल में बोया जाता है तथा जून जुलाई में इनको काट लिया जाता है या फिर हार्वेस्ट कर लिया जाता है। इन फसलों में अधिक ताप की आवश्यकता होती है। कौन कौन सी आती हैं? ककड़ी, खीरा, खरबूज, तरबूज, लोबिया, पत्तीदार सब्जियां, ये सभी आती हैं जायद की फसलों के अंतर्गत। तो ये मैंने कुछ बताया है आपको, है ना, क्योंकि देखिए ये इंपॉर्टेंट हम कृषि पढ़ रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए खरीफ की फसलें क्या होती हैं, कब बोई जाती हैं, रबी की फसलें का क्या होती हैं, कब बोई जाती हैं, जायद की फसलें क्या होती हैं। तो आपको एक बेसिक आइडिया होना चाहिए, इसलिए मैंने आपको ये पहले बता दिया। अब कुछ यहाँ पे और अन्य मैंने महत्वपूर्ण पॉइंट कवर किए हैं कृषि से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण क्रांतियां जो कि अक्सर एग्जाम में हमें पूछी जाती हैं, तो वो देखते हैं। देखिए हरित क्रांति किससे संबंधित है? खाद्यान्न के उत्पादन से संबंधित है हरित क्रांति। श्वेत क्रांति संबंधित है दुग्ध उत्पादन से। पीली क्रांति तिलहन उत्पादन से संबंधित है। नीली क्रांति मत्स्य पालन से संबंधित है। लाल क्रांति टमाटर या फिर मांस उत्पादन से संबंधित है। गुलाबी क्रांति झींगा मछली उत्पादन से संबंधित है। तो ये कुछ क्रांतियां हैं महत्वपूर्ण जो कि अक्सर एग्जाम में पूछी जाती हैं, मैंने यहाँ पर कवर की हैं, तो आपको याद रखना है।
आगे है प्रदेश की कुछ प्रमुख खाद्यान्न फसलें या फिर मेजर फ्रूट क्रॉप्स। तो देखिए सबसे पहले गेहूं या फिर वीट, तो इसका वैज्ञानिक नाम या फिर साइंटिफिक नाम की बात करें तो क्या है, ट्रिटिकम एस्टिवम इसका साइंटिफिक नाम है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। इसके अलावा यह एक समशीतोष्ण कटिबंधीय फसल है, तो मैंने अभी आपको बताया था ना शीत ऋतु की यह फसल है। गेहूं की उत्पादकता गंगा घाघरा दोआब क्षेत्र में सर्वाधिक होती है, है ना। तो देखिए जो सबसे ज्यादा उत्पादकता होती है गेहूं की उत्तर प्रदेश में तो गंगा और घाघरा के दोआब, दोआब मतलब क्या होता है पहले भी हमने समझा है, दो कोई प्रमुख नदियां या फिर बड़ी नदियां होती हैं उसके जो बीच का क्षेत्र होता है उसे हम दोआब बोलते हैं, है ना। ये नदियों के चैप्टर में हमने अच्छे से पढ़ा था। उत्पादक क्षेत्र की बात करूं तो संपूर्ण उत्तर प्रदेश के पर्वतीय एवं पठारी क्षेत्रों को छोड़कर सभी जगह गेहूं का उत्पादन होता है ना। तो यदि हम उत्तर प्रदेश की बात करें तो आपको पता ही होगा कि गेहूं के प्रोडक्शन में उत्तर प्रदेश प्रथम नंबर पर आता है, काफ़ी बड़ा हिस्सा देश में कंट्रीब्यूट करता है। इसके अलावा यदि आप दक्षिण का पठारी क्षेत्र और पर्वतीय क्षेत्र छोड़ दें तो संपूर्ण उत्तर प्रदेश में गेहूं का उत्पादन होता है। प्रमुख जिलों की बात करूं तो मेरठ, अलीगढ़, मुजफ्फरनगर, सहारनपुर, बुलंदशहर, कानपुर आदि, तो इन सभी क्षेत्रों में गेहूं का प्रोडक्शन होता है। तो ये सभी मैंने आपको यहाँ पर मैप में भी बताया है, तो आप देख सकते हैं। और जिले ऑलरेडी हमने पहले भी डिस्कस किए हैं प्रीवियस लेक्चर में, यदि आपने मेरे प्रीवियस लेक्चर नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर के आप देख सकते हैं। प्रदेश के कुल कृषि योग्य भूमि का 24% भाग पर गेहूं की खेती की जाती है, जो कि अन्य दूसरी फसलों की तुलना में सर्वाधिक है, है ना। तो ओवरऑल जो कृषि भूमि है उसके लगभग 24% भाग पर खेती की जाती है, जो कि अन्य फसलों की तुलना में सर्वाधिक है ना। तो सर्वाधिक भूभाग पर गेहूं बोया जाता है। इसके अलावा कृषि भी सर्वाधिक इसकी होती है। गोरखपुर जिले में गेहूं का सर्वाधिक उत्पादन होता है, तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको याद रखना है, जो गोरखपुर जिला है यहाँ पर सर्वाधिक प्रोडक्शन होता है गेहूं का। वित्तीय वर्ष 2019-2020 के अनुसार उत्तर प्रदेश गेहूं के उत्पादन में देश में पहले स्थान पर है। यहाँ देश के कुल गेहूं उत्पादन का लगभग 32.59 मिलियन टन, लगभग 35% गेहूं का उत्पादन रहा। तो काफ़ी ज़्यादा परसेंट है ये, है ना। तो 2019-20 की ये मैंने एक यहाँ पर डेटा डाला है, आपको याद रखना है, है ना। हमेशा पहले नंबर पर ही रहता है। और इसका उत्पादन कितना रहा तो 32.59 मिलियन टन, तो ये आपको याद रखना है। कुछ यहाँ पर इंपॉर्टेंट पॉइंट मैंने कवर किए हैं। देश के प्रमुख गेहूं उत्पादक राज्य है ना, तो पहले पे उत्तर प्रदेश है, पहले ही मैंने आपको बताया था, दूसरे पे मध्य प्रदेश आता है, तीसरे पे पंजाब आता है, चौथे पे हरियाणा और पांचवें नंबर पर राजस्थान आता है। तो ये पांचों राज्य आपको याद रखना है, कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है, आरोही या अवरोही क्रम में जमाने को दे दिया जाता है ना। तो उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, तो ये पांच राज्य आपको याद रखने हैं। आगे बात करते हैं धान की या फिर पैडी की या फिर चावल की। तो इसका वैज्ञानिक नाम या फिर साइंटिफिक नाम क्या है, तो ओराइजा सटाइवा इसका साइंटिफिक नाम है। उत्पादक क्षेत्र की बात करूं तो तराई क्षेत्रों में मुख्यतः इसकी खेती की जाती है ना। हमने पहले भी फिजिकल डिवीजन में भी पढ़ा था, जो तराई क्षेत्र है भामर के बाद वाला है ना, जो कि तर या फिर दलदली क्षेत्र होता है, यहाँ पर इसकी सर्वाधिक खेती की जाती है। महाराजगंज, सिद्धार्थनगर, बलिया, वाराणसी, प्रयागराज, लखनऊ, तो इन क्षेत्रों में इसकी खेती की जाती है।
यह एक उष्णकटिबंधीय फसल है ना, आपको पता ही होगा, गर्मी वाली फसल है ये। इसके अलावा प्रदेश के कुल प्रदेश की कुल कृषि योग्य भूमि का लगभग 18 प्रतिशत भाग पर इसकी खेती की जाती है ना। तो कुल जो कृषि योग्य भूमि है उसका लगभग जो 18 परसेंट क्षेत्रफल है उस पर चावल की खेती की जाती है। वित्तीय वर्ष 2019-20 के अनुसार उत्तर प्रदेश में चावल के उत्पादन की बात करें तो पश्चिम बंगाल के बाद उत्तर प्रदेश का दूसरा स्थान है ना। तो पहले नंबर पर आता है पश्चिम बंगाल, सर्वाधिक प्रोडक्शन चावल का पश्चिम बंगाल में होता है और दूसरे नंबर पर उत्तर प्रदेश है। तो ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको याद रखना है। यहाँ देश के कुल चावल उत्पादन का लगभग पंद्रह दशमलव पाँच दो मिलियन टन या फिर जिसे हम बोलें परसेंटेज में तेरह दशमलव ग्यारह परसेंट कॉन्ट्रीब्यूशन है उत्तर प्रदेश का, है ना। तो ये भी पॉइंट आपको याद रखना है। कुछ पॉइंट मैंने यहाँ कवर किए हैं। यह एक उष्णकटिबंधीय फसल है, है ना, तो ये मैंने आपको बता ही दिया। इसके अलावा चावल की फसल के लिए मिट्टी का जो पीएच मान होना चाहिए वो पाँच से साढ़े आठ के बीच होना चाहिए, है ना। तो ये भी पॉइंट आपको याद रखना है। सबसे अच्छा जो पीएच माना जाता है चावल के लिए वो पाँच से साढ़े आठ के बीच होना चाहिए। अब हम बात करते हैं बाजरा की। तो इसका जो वैज्ञानिक नाम है वो क्या है? पेनिसिटम टाइफोइड्स इसका पेनिसिटम टाइफॉइड्स इसका साइंटिफिक नाम है। उत्पादक क्षेत्रों की बात करूं तो मथुरा, बदायूं, अलीगढ़, मुरादाबाद, एटा और मैनपुरी। तो ये देखिए मैप में भी मैंने आपको बताया है, तो आप देख सकते हैं ये उत्पादक इसके जिले हैं। यह प्रदेश में बोया जाने वाला सबसे प्रमुख मोटा अनाज है ना। तो जो मोटे अनाजों की बात करें तो सबसे प्रमुख कौन सा है? बाजरा है, उत्तर प्रदेश में बोया जाने वाले अनाजों में। अब हम देखते हैं प्रदेश की कुछ दलहनी फसलें या फिर पल्स क्रॉप। तो पहले हम अरहर की बात करते हैं, इसका वैज्ञानिक नाम क्या है? तो कैलेनस कजान इसका साइंटिफिक नाम है या फिर वैज्ञानिक नाम है। उत्पादक क्षेत्र की बात करूं तो प्रयागराज, चित्रकूट, हमीरपुर, महोबा, बांदा, झांसी। तो ये देखिए मैप में आप देख सकते हैं ये सारे जिले यहाँ पर पड़ते हैं। जून जुलाई में बोई जाती है और मार्च अप्रैल में ये काट ली जाती है। आगे बात करते हैं चने की। तो इसका वैज्ञानिक नाम क्या है? साइसर एरिटिनम इसका साइंटिफिक नाम है। उत्पादक क्षेत्रों की बात करूं तो बाराबंकी, आगरा, कानपुर, झांसी, जालौन, ललितपुर। तो ये सारे जिले मैंने आपको मैप में मेंशन किए हैं, आप देख सकते हैं। चने का सर्वाधिक उत्पादन बुंदेलखंड क्षेत्र में या फिर बुंदेलखंड रीजन में होता है। तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। कहाँ पर होता है सर्वाधिक प्रोडक्शन चने का? बुंदेलखंड रीजन में। दलहनी फसलों में कौन कौन सी फसलें आती हैं? देखिए मूंग, अरहर, मसूर, उड़द, मटर और चना। तो ये अक्सर एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि इनमें से कौन सी फसल फसल दलहनी है या फिर इनमें से कौन सी फसल तिलहनी है। तो आपको याद रखना है ये सारी फसलें दलहनी फसल के अंतर्गत आती हैं। सभी दलहनी फसलें लेग्यूमिनेसी कुल या फिर फैमिली में आती हैं, है ना। तो यहाँ से भी एग्जाम में क्वेश्चन आता है जो दलहनी फसलें होती हैं किस कुल की होती हैं, तो लेग्यूमिनेसी कुल की होती हैं, है ना। जैसे अभी मैंने आपको खाद्यान्न का बताया था ग्रामीणी कुल में आते हैं, उसी प्रकार से जो दलहनी फसलें होती हैं ये लेग्यूमिनेसी कुल में आती हैं।
चलिए आगे चर्चा करते हैं प्रदेश की कुछ प्रमुख तिलहनी फसलें या फिर ऑयल सीड्स। तो सरसों की बात करते हैं तो इसका साइंटिफिक नाम क्या है? ब्रेशिया कैम्पेस्ट्रिम, है ना। उत्पादक क्षेत्रों की बात करूं तो प्रदेश के सभी भागों में सरसों की खेती की जाती है, है ना, सभी भागों में होती है, लेकिन मध्य एवं पश्चिमी भाग में विशेष रूप से इसकी खेती की जाती है। विशेषतः आपको मध्य और पश्चिमी क्षेत्र याद रखना है। वैसे देखा जाए तो ओवरऑल सभी जगह इसकी खेती होती है। जिलों की बात करूं तो गोंडा, बहराइच, मिर्जापुर, सोनभद्र, कानपुर, सीतापुर, अयोध्या, मथुरा, तो ये कुछ प्रमुख क्षेत्र हैं सरसों की खेती के। तो देखिए लगभग संपूर्ण उत्तर प्रदेश आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। आगे बात करते हैं हम मूंगफली की। तो इसका वैज्ञानिक नाम या फिर साइंटिफिक नाम क्या है? एराकिस हाइपोजिया इसका साइंटिफिक नाम है। उत्पादक जिलों की बात करूँ तो सीतापुर, हरदोई, एटा, बदायूं, मैनपुरी, मुरादाबाद, तो ये कुछ जिले हैं, मैप में आप देख लीजिए। जून जुलाई में ये बोई जाती है और नवंबर दिसंबर में इसकी खुदाई या फिर कटाई की जाती है। तिलहनी फसलें कौन कौन सी होती हैं? सोयाबीन, सरसों, मूंगफली और सूरजमुखी है। तो ये तिलहनी फसलें हैं। अभी मैंने आपको दलहनी बताई थी और यहाँ पर आपको तिलहनी फसलें बता दी, तो ये भी आपको याद रखना है। चलिए अब हम गन्ने की या फिर शुगरकेन की बात करते हैं। तो इसका वैज्ञानिक नाम क्या है? सेकेरम ऑफिसिनेरम इसका साइंटिफिक नाम है। उत्पादक क्षेत्र की बात करूं तो प्रदेश में गन्ना उत्पादन के दो प्रमुख क्षेत्र है ना, एक तो तराई क्षेत्र है, पहले भी हमने कई बार डिस्कस किया है। इसके अलावा गंगा यमुना का जो दोआब क्षेत्र है वो भी, वहां पर भी गन्ने का अच्छा खासा प्रोडक्शन होता है। प्रमुख जिलों की बात करूं तो मेरठ, मुजफ्फरनगर, गाजियाबाद, रामपुर, बरेली, सीतापुर, लखीमपुर खीरी और पीलीभीत, तो ये सभी जिले मैंने आपको मैप में भी मेंशन किए हैं, तो आप देख सकते हैं। उत्तर प्रदेश में गन्ने की खेती का क्षेत्र लगभग 2.2 मिलियन हेक्टेयर है, जो कि प्रदेश की कुल कृषि योग्य भूमि का तेरह प्रतिशत है। है तो आपको पता ही होगा गन्ने के प्रोडक्शन में उत्तर प्रदेश टॉप पर है और यहाँ की जो भी कृषि योग्य भूमि है उसका लगभग तेरह प्रतिशत भूभाग पर गन्ने की खेती की जाती है। वित्तीय वर्ष 2019-20 के अनुसार उत्तर प्रदेश गन्ने के उत्पादन में देश में पहले स्थान पर है। यहाँ देश में कुल गन्ना उत्पादन का लगभग एक सौ अठहत्तर दशमलव चार दो मिलियन टन, करीब पचास दशमलव एक छः प्रतिशत यहाँ पर उत्पादन रहा है। तो ये भी पॉइंट आपको याद रखना है। यह प्रदेश का सबसे महत्वपूर्ण नकदी फसल है, है ना। तो जो गन्ना है सबसे प्रमुख नकदी फसल है उत्तर प्रदेश की, तो आपको याद रखना है। अफीम या फिर ओपियम की बात करें तो इसका जो साइंटिफिक नाम है वो क्या है? पेपेवर सोमनीफेरम इसका साइंटिफिक नाम है। उत्पादक क्षेत्र बाराबंकी और गाजीपुर है ना, मैप में आप देख सकते हैं गाजीपुर है, बाराबंकी इसके प्रमुख उत्पादक क्षेत्र है। बाराबंकी प्रदेश में अफीम का सबसे बड़ा उत्पादक जिला है, तो बाराबंकी में सबसे ज्यादा होता है। इसके अलावा गाजीपुर भी आपको याद रखना है। अफीम की एकमात्र फैक्ट्री गाजीपुर में है, तो ये भी आपको याद रखना है। अफीम की फैक्ट्री कहाँ पर है? गाजीपुर में है। आगे बात करते हैं उत्तर प्रदेश की प्रमुख बागवानी फसलें या फिर हॉर्टिकल्चर जो क्रॉप्स हैं उनकी बात करते हैं। आम की बात करते हैं। उत्पादक क्षेत्र की बात करूं तो लखनऊ, बुलंदशहर, बागपत, सहारनपुर, मेरठ, गाजियाबाद, कानपुर आदि जिलों में आम की खेती होती है।
किस्मों की बात करूं तो कौन कौन सी किस्में होती हैं? दशहरी, लंगड़ा, रटौल, सफ़ेदा, चौसा, गुलाब खास, मलिहाबादी, सफ़ेदा। तो ये सभी किस्में हैं किसकी? आम की, है ना। आपको याद रखना है क्योंकि कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि कोई भी इसमें से आपको एक किस्म पूछ लेगा और पूछेगा किसकी किस्म है, ये आम की है या फिर किसी अन्य फल की है, तो आपको याद रखना है। प्रदेश में उत्पादित आम को देश के विभिन्न शहरों में नवाब ब्रांड के नाम से प्रचारित किया जाता है। ठीक है, तो ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, है ना। नवाब ब्रांड क्या है सीधे से आपको पूछ लेगा तो आपको पता होना चाहिए। जो भी उत्पादित आम होते हैं यहाँ पर उसको किस प्रकार से प्रचारित किया जाता है, तो नवाब ब्रांड के नाम से प्रचारित किया जाता है। आम के प्रशिक्षण एवं प्रयोग केंद्र की स्थापना लखनऊ शहर में की गई है। ठीक है, तो लखनऊ शहर में इसका जो प्रशिक्षण और प्रयोग केंद्र है उसकी स्थापना की गई है। तो एक फैक्ट है आपको याद रखना है। अमरूद की बात करते हैं तो उसका उत्पादक क्षेत्र कहाँ है? प्रयागराज, कौशाम्बी, बदायूं और कानपुर इसके प्रमुख उत्पादक क्षेत्र हैं। किस्मों की बात करूं तो सफ़ेदा, हाफजी, करेला, प्रयागराजी, सफ़ेदा, लखनऊ 49 और ललित सुरखा, ये कुछ इसकी प्रमुख किस्में हैं अमरूद की, आपको याद रखना है। अमरूद के लिए प्रशिक्षण एवं प्रयोग केंद्र की स्थापना प्रयागराज शहर में की गई है, है ना। तो आम के लिए कहाँ की गई है? लखनऊ में, और अमरूद के लिए प्रयागराज में की गई है, तो आपको याद रखना है। कुछ बागवानी फसलों की हम बात करते हैं। देखिए आंवला कहाँ कहाँ होता है, तो प्रतापगढ़ और इलाहाबाद में आंवले का प्रोडक्शन होता है अच्छा खासा। संतरे की बात करें तो सहारनपुर, बुंदेलखंड रीजन में संतरा उत्पादित होता है। लीची की बात करें तो सहारनपुर और मेरठ। सफ्तालू की बात करें तो लखनऊ, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में इसका उत्पादन होता है। तरबूजे की बात करें तो गंगा, सरयू, गोमती नदी की घाटी में इसका प्रोडक्शन होता है। मेंथा पेपरमेंट की बात करें तो बाराबंकी, बदायूं, रामपुर, कन्नौज इन क्षेत्रों में इसका प्रोडक्शन होता है। कुछ फैक्ट मैंने यहाँ पर कवर किए हैं आपको इंपॉर्टेंट। सन 1974 में बागवानी या फिर उद्यानी जो फसलें होती हैं उनको बढ़ावा देने के लिए उद्यान एवं खाद्य प्रसंस्करण उद्योगों का, का गठन किया गया। तो आपको याद रखना है 1974 में उद्यान एवं खाद्य प्रसंस्करण का गठन किया गया था, है ना। किसके लिए किया गया था? बागवानी और फसलों को बढ़ावा देने के लिए। भारत का पहला बागवानी कॉल सेंटर लखनऊ में स्थापित किया जा रहा है ना। तो जो पहला बागवानी कॉल सेंटर है जिसे केंद्रीय उपोष्ण बागवानी संस्थान कहते हैं, तो ये लखनऊ में स्थापित है। अब हम थोड़ा पशुपालन डिस्कस करते हैं उत्तर प्रदेश का या फिर एनिमल हस्बेंड्री। तो 1944 में राज्य सरकार द्वारा पशुपालन विभाग की स्थापना की गई थी। इसका उद्देश्य क्या है? पशु संपदा का संरक्षण करना और इसका संवर्धन तथा उत्पादन करना, है ना। तो आपको याद रखना है 1944 में पशुपालन विभाग की स्थापना की गई थी। पशु गणना 2019 के अनुसार प्रदेश में पशुओं की जो कुल संख्या वो कितनी है? अड़सठ मिलियन है। उत्तर प्रदेश में पशुधन की संख्या के मामले में देश में प्रथम स्थान पर है। ठीक है, तो पशुधन की बात करें, अभी मैंने आपको स्टार्टिंग में ये पॉइंट बताया कि सबसे प्रथम स्थान पर है उत्तर प्रदेश।
गोरखपुर, मुजफ्फरनगर, लखनऊ में पशु चिकित्सा पॉलिटेक्निक की स्थापना की गई है। तो, तो पशु चिकित्सा पॉलिटेक्निक की स्थापना कहाँ कहाँ की गई है? गोरखपुर, मुजफ्फरनगर और लखनऊ में। इसके अलावा उत्तर प्रदेश में पशु टीकों का उत्पादन पशु जैविक औषधि संस्थान लखनऊ के द्वारा किया जाता है। ठीक है, तो जो पशुओं को टीके लगाए जाते हैं वो किस किस संस्थान के द्वारा लगाए जाते हैं? पशु जैविक औषधि संस्थान के द्वारा लगाए जाते हैं, जो कि लखनऊ में है। पशुधन की बात करें तो गाय और भैंस की हम यहाँ पर बात करते हैं। प्रदेश के कुल पशुधन में गौवंशीय पशुओं की संख्या 19 मिलियन है, जो कि पश्चिम बंगाल के बाद प्रदेश में दूसरे स्थान पर है। ठीक है, तो सर्वाधिक पशुधन में यदि हम गाय की बात करें तो उत्तर तो पश्चिम बंगाल के बाद उत्तर प्रदेश दूसरे नंबर पर, यहाँ पर करीब 19 मिलियन गाय हैं। और भैंसों की बात करें तो प्रदेश के कुल पशुधन में महिषवंशीय पशुओं की संख्या कितनी है? 33 मिलियन है। इस आधार पर प्रदेश का देश में पहला स्थान है। ठीक है, तो भैंसों में पहला है, गाय में पश्चिम बंगाल के बाद दूसरे स्थान पर है उत्तर प्रदेश। शेष अन्य पशुओं की बात करें तो भेड़, बकरी, सुअर, कुक्कुट अन्य जीव भी इसमें शामिल है। दुग्ध उत्पादन को बढ़ाने से संबंधित कुछ योजनाएं और कार्यक्रम हम यहाँ डिस्कस करते हैं। 1970-71 में केंद्र सरकार के द्वारा प्रारंभ ऑपरेशन फ्लड के तहत 1973 में प्रदेश के तीन जनपदों वाराणसी, मेरठ और बलिया में ऑपरेशन फ्लड वन के नाम से प्रारंभ किया गया है। देखिए, 1970-71 में जो केंद्र सरकार के द्वारा ऑपरेशन फ्लड चलाया गया तो उसी के तहत 1973 में प्रदेश के तीन जो जिले हैं वाराणसी, मेरठ और बलिया, यहाँ पर भी ऑपरेशन फ्लड फर्स्ट के नाम से यहाँ पर एक कार्यक्रम चलाया गया था। सन 1976 में प्रदेश में दुग्ध विकास विभाग एवं राज्य दुग्ध परिषद की स्थापना की गई। तो 1976 में क्या क्या किया गया? दुग्ध विकास विभाग और राज्य दुग्ध परिषद का गठन या फिर स्थापना की गई। प्रादेशिक कोऑपरेटिव डेयरी फेडरेशन उन्नीस सौ बासठ में इसकी स्थापना हुई। कुछ फैक्ट हैं आपको याद रखना है। देखिए, इसमें समझाने वाला कुछ भी नहीं है, सीधे सीधे फैक्ट हैं तो आपको याद रखना है। इसका उद्देश्य क्या था? प्रदेश में दुग्ध और दुग्धशाला का विकास करना। ठीक है, तो 1962 में प्रादेशिक कोऑपरेटिव डेयरी फेडरेशन का गठन किया गया। एकीकृत दुग्धशाला विकास परियोजना तो उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे में प्रदेश में लागू किया गया। यह केंद्र सरकार द्वारा संचालित योजना थी। इसका उद्देश्य क्या था? प्रदेश के पिछड़े क्षेत्रों में दुग्ध उत्पादन, उपार्जन, विपणन एवं रोजगार सृजित करना। ठीक है, तो ये कार्यक्रम भी या फिर परियोजना आपको याद रखना है। 93-94 में लागू हुई थी, केंद्र सरकार के द्वारा संचालित थी। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट मैंने यहाँ कवर की है। ऑपरेशन फ्लड के जनक वर्गीस कुरियन को कहा जाता है। 1938 में देश में प्रथम दुग्ध संघ की स्थापना लखनऊ में की गई थी। कानपुर में नवीन डेयरी एवं पाउडर प्लांट की स्थापना की गई। कन्नौज में काउ मिल्क प्लांट की स्थापना की गई। तो कुछ अन्य फैक्ट मैंने इंपॉर्टेंट यहाँ कवर किए हैं तो आपको याद रखने हैं। अगला है कृषि से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण योजनाएं और कार्यक्रम। तो एक है किसान मित्र योजना, कब लागू हुई थी? तो 18 जून 2001 से ये प्रारंभ हुई थी। इसका उद्देश्य क्या था? किसानों को सभी तरह की जानकारियां उपलब्ध कराना, है ना।
तो इसका आपको उद्देश्य भी याद रखना है। किसान क्रेडिट कार्ड योजना 99 और 2000 में ये स्टार्ट हुई। इसका उद्देश्य क्या था? किसानों को कृषि कार्य के लिए बैंक से ऋण उपलब्ध कराना। किसान सेवा रथ योजना, इसका इसका प्रारंभ कब से हुआ? 2010-2011 से प्रारंभ हुआ। दूरस्थ निवास करने वाले किसानों को कृषि संबंधित संपूर्ण जानकारी देना इसका उद्देश्य था। अगली योजना है किसान बही योजना, तो उन्नीस सौ बानवे से इसको लागू किया गया। प्रदेश के किसानों को उनकी जोतों की जानकारी उपलब्ध कराना तथा पूर्व प्रचलित जोत बही पासबुक से के स्वरूप में परिवर्तन करना। ठीक है, तो आपको ये सारी योजना याद ईयर भी आपको दिमाग में रख लेंगे तो अच्छा है। इसके अलावा उद्देश्य भी आपको थोड़ा याद रखना है, जो भी पीसीएस का आपका एग्जाम होता है उसके लिए थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। उत्तर प्रदेश राज्य बीज प्रमाणीकरण संस्था 5 अक्टूबर 1976 को इसकी स्थापना की गई थी। इसका उद्देश्य क्या था? बीजों की अनुवांशिक व भौतिक शुद्धता व अंकुरण क्षमता को मानकों के अनुरूप बनाए रखना एवं बीज जनित बीमारियों को नियंत्रित करना। तो ये कुछ योजनाएं थी, महत्वपूर्ण योजनाएं हैं, इनका आपको ईयर भी याद रखना है और उद्देश्य भी याद रखना है। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट कवर किए हैं तो उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश भूमि सुधार निगम की स्थापना 1978 में की गई थी। कृषि पार्क किसानों को उनके उत्पादों को उचित दाम दिलाने के लिए प्रदेश सरकार द्वारा हापुड़, लखनऊ, वाराणसी, सहारनपुर में कृषि पार्क स्थापित किया गया है, है ना। तो कहाँ कहाँ किया गया है? हापुड़, लखनऊ, वाराणसी और सहारनपुर में कृषि पार्क स्थापित किया गया है। इसके अलावा भूमि सुधार निगम की स्थापना 1978 में की गई थी। तो ये सभी फैक्ट आपको याद रखने हैं, इंपॉर्टेंट है। कुछ अन्य महत्वपूर्ण तथ्य मैं डिस्कस कर लेते हैं। देश में कुल कृषि योग्य भूमि का लगभग जो 15% भाग है वो उत्तर प्रदेश में स्थित है। ठीक है, तो ओवरऑल यदि हम देश की बात करें तो उसका लोग पंद्रह प्रतिशत भाग है वो उत्तर प्रदेश में स्थित है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपको पता, मैंने आपको कई बार बताया कि खाद्यान्न उत्पादन में पहले नंबर पर है, इसके अलावा गेहूं में पहले में है, हम गन्ने में पहले नंबर पर हैं। तो उत्तर प्रदेश का एक बहुत बड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन है देश की कृषि में। गेहूं, गन्ना, आलू के उत्पादन में उत्तर प्रदेश पहले स्थान पर है, तो पहले भी हमने डिस्कस कर लिया। प्रदेश में गन्ना का अधिक उत्पादन होने के कारण प्रदेश को शक्कर का प्याला भी कहा जाता है ना। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, सीधा सा एग्जाम में क्वेश्चन बनेगा, शक्कर का प्याला किस राज्य को कहा जाता है? तो उत्तर प्रदेश को कहा जाता है। प्रदेश का एकमात्र जिला अलीगढ़, जहां पर केसर की खेती या फिर सैफ्रॉन की खेती की जाती है। गाजियाबाद में आलू अनुसंधान केंद्र बाबूगढ़ की स्थापना की गई है आलू एवं अन्य शाक सब्जियों की सब्जियों के अनुसंधान के लिए। ठीक है, तो आलू अनुसंधान केंद्र की स्थापना कहाँ की गई है? गाजियाबाद में की गई है। प्रदेश में तीन कृषि निर्यात क्षेत्र लखनऊ, सहारनपुर, आगरा में स्थापित किया गया है, है ना। तो तीन कृषि निर्यात क्षेत्र हैं, लखनऊ, सहारनपुर और आगरा। आगरा का कृषि निर्यात क्षेत्र आलू के लिए प्रसिद्ध है। यहाँ अन्य प्रदेशों से के आलू को ताज ब्रांड के नाम से बेचा जाता है। ठीक है, तो आगरा आलू के निर्यात के लिए काफी ज्यादा फेमस है। ताज ब्रांड किससे संबंधित है? तो आलू से आपको याद रखना है। दलहन शोध संस्थान कानपुर में स्थापित है, तो ये फैक्ट है एक।
कन्नौज पुष्पों से इत्र बनाने के लिए प्रसिद्ध है। तो ये सभी कुछ फैक्ट हैं, आपको याद करने हैं, है ना, इंपॉर्टेंट है एग्जाम की दृष्टि से। कुछ अन्य इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे कवर किए हैं। क्षेत्र और आम की प्रसिद्ध किस्में, देखिए लखनऊ में कौन कौन से किस्में होती हैं। एक है मलिहाबाद और दशहरी। वाराणसी में लंगड़ा बहुत फेमस है आम की किस्म। मेरठ बागपत में रटौल, सहारनपुर में सफेदा और चौसा। तो ये आम की मैंने आपको पहले भी किस्में बताई थी और कुछ यहाँ पर क्षेत्रों के अकॉर्डिंग मैंने आपको बताया है, तो आपको याद रखनी है। तो दोस्तों ये था हमारा पूरा उत्तर प्रदेश की जो कृषि और पशुपालन है उसका थ्योरी सेक्शन। आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। तो चलिए दोस्तों अब हम यहाँ पर महत्वपूर्ण एमसीक्यूज क्वेश्चन को यहाँ पर डिस्कस करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, देश के कुल खाद्यान्न उत्पादन में उत्तर प्रदेश का कितना योगदान है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, 18.10% योगदान है, है ना, देश के कुल खाद्यान्न उत्पादन में। इसके अलावा जीडीपी में कितना योगदान है? उत्तर प्रदेश की जीडीपी में कृषि का 26.1% योगदान है। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में शस्य जलवायु क्षेत्रों की संख्या कितनी है? है तो नौ जलवायु क्षेत्रों में बांटा गया है कृषि को, ये सारे मैंने आपको बताए थे। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस फसल का उत्तर प्रदेश भारत में सर्वप्रमुख उत्पादक है, है ना? तो डी आंसर हो जाएगा इसका, कई बार हमने डिस्कस किया है, गेहूं के उत्पादन में उत्तर प्रदेश प्रमुख है। इसके अलावा गन्ने में भी प्रथम नंबर पर है और चावल की हम बात करें तो चावल पर सेकंड नंबर पर है। और सबसे ज्यादा प्रोडक्शन कहाँ होता है? तो गोरखपुर जिले में सर्वाधिक प्रोडक्शन होता है। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश की प्रमुख फसल कौन सी है? तो गेहूं इसका आंसर हो जाएगा। गेहूं सर्वाधिक प्रमुख फसल है यहाँ की, सबसे ज्यादा प्रोडक्शन भी करती है। इसके अलावा सबसे ज्यादा भूभाग पर बोई भी जाती है। उत्तर प्रदेश में खरीफ फसल की बुआई होती है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, जून जुलाई में खरीफ की फसल बोई जाती है ना, और अक्टूबर नवंबर के टाइम पे इसको काट लिया जाता है। भारत में उत्तर प्रदेश किस पैदावार का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो ओवरऑल खाद्यान्न में उत्तर प्रदेश प्रथम नंबर पर है ना, मैंने आपको बताया था, तो ये आंसर इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश की प्रमुख वाणिज्यिक फसल कौन सी है? तो गन्ना सबसे प्रमुख वाणिज्यिक फसल है, नकदी फसल भी है। आंवले का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला जिला कौन सा है? तो, तो इसका आंसर हो जाएगा बी, प्रतापगढ़ में सबसे ज्यादा आंवले का यहाँ पर प्रोडक्शन होता है या फिर उत्पादन होता है। भारत में निम्नलिखित में से कौन सा राज्य गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो उत्तर प्रदेश सबसे ज्यादा प्रोडक्शन होता है। देखिए ये जितने भी क्वेश्चन मैंने यहाँ पर कवर किए हैं सभी UPPCS या फिर अन्य एग्जामों में आए हुए हैं, तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और सारी थ्योरी हमने डिस्कस कर भी ली है, ठीक है। तो ये सभी क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है, भारत में चावल कृषि क्षेत्र में उत्तर प्रदेश की कोटि है। तो चावल के प्रोडक्शन में उत्तर प्रदेश का दूसरा स्थान आता है पश्चिम बंगाल के बाद। निम्नलिखित में से किस फसल के उत्पादन में उत्तर प्रदेश देश का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो इसका आंसर हो जाएगा इन सभी फसलों में से आलू, आलू का सबसे बड़ा उत्पादक है, ये भी मैंने आपको बताई थी। जितने भी फसलों में उत्तर प्रदेश प्रथम स्थान पर है, सारी फसलें मैंने आपको पहले ही स्लाइड में बताई थी। देश की कुल कृषि योग्य भूमि का कितना प्रतिशत उत्तर प्रदेश में स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा पंद्रह प्रतिशत है ना। देश की जो कुल कृषि योग्य भूमि है उसका जो लगभग पंद्रह प्रतिशत भाग उत्तर प्रदेश के पास है। तो ये भी क्वेश्चन UPPCS में आया हुआ है दो हज़ार आठ में।
निम्न में से किस फसल के उत्पादन में उत्तर प्रदेश संपूर्ण देश में अग्रणी है? तो इसका आंसर हो जाएगा बी आंसर इसका हो जाना चाहिए गेहूं, गन्ना और आलू में प्रथम स्थान पर है उत्तर प्रदेश। कौन सा राज्य भारत में शक्कर का प्याला कहलाता है? तो उत्तर प्रदेश कहलाता है, ये भी मैंने आपको डिस्कस कराया था। गन्ने का सबसे अच्छा प्रोडक्शन होता है, उसी के चलते इसको शक्कर का प्याला भी कहा जाता है। भारत में उत्तर प्रदेश का द्वितीय स्थान है, किसके उत्पादन में है? तो धान या फिर चावल के उत्पादन में हम सेकंड स्थान पर हैं, पहले पर पश्चिम बंगाल है। उत्तर प्रदेश में किसान बही योजना कब लागू की गई थी? तो उत्तर प्रदेश में जो किसान बही योजना है, लास्ट में मैंने आपको बताया था 1992 में ये योजना लागू हुई थी। उत्तर प्रदेश शासन ने एग्रो पार्क स्थापित किए हैं, तो एग्रो पार्क कहाँ किए हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा डी वाराणसी में एग्रो पार्क स्थापित किया गया है। उत्तर प्रदेश में संतरे के पैदावार वाला प्रमुख जिला निम्न निम्नलिखित में से कौन सा है? तो संतरे का उत्पादन कहाँ पर होता है? सहारनपुर में संतरे की पैदावार अच्छी खासी होती है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित है? तो देखिए ये गलत है, पहला वाला है ना, नीली क्रांति ये भी गलत है, श्वेत क्रांति दूध से बिल्कुल सही है, हरित क्रांति वन से भी गलत है। ठीक है, तो इसका आंसर सी हो जाएगा, ये सुमेलित है। उत्तर प्रदेश के केसर का उत्पादन कहाँ होता है? तो उत्तर प्रदेश में केसर का उत्पादन कहाँ पर होता है? तो ए इसका आंसर सही हो जाएगा, अलीगढ़ में होता है। इसके अलावा अगला क्वेश्चन है, नीली क्रांति निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो मछली उत्पादन से नीली क्रांति संबंधित है। तो दोस्तों ये थे हमारे 21 महत्वपूर्ण एमसीक्यूज क्वेश्चन। आशा करता हूँ पूरी आपको थ्योरी समझ में आई होगी और जितने भी हमने यहाँ पर क्वेश्चन डिस्कस किए तो सारे क्वेश्चन आपसे बने होंगे। यदि आपको दोस्तों इस टॉपिक की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Crazy GkTrick के एप्लीकेशन से पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा वहाँ पर आपको डिफरेंट टाइप के कोर्सेज भी मिल जाएंगे, तो उन कोर्सेज को आप वहाँ से अवेल कर लीजिए। इसके अलावा यदि आपको आज का वीडियो लेक्चर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर लीजिए। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।